नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D Animation और 2D Animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कार्टून बनाते हैं उसके ओवरव्यू के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा, स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ये जो चल रहा है कैरेक्टर और आके इस चेयर पे बैठता है, इस टाइप का Animation कोई भी करना हो तो कैसे क्रिएट करते हैं, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan। तो इस पे मैं कार्टून बना के लगाता हूँ। अगर आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, जिससे मेरा चैनल जो है ग्रोथ हो सके। आप देख सकते हैं इस पे बहुत सारा मैंने वीडियो लगाया हूँ, आप जाके यहाँ पे देख सकते। अगर आप इस टाइप के कार्टून बनाना चाहते हैं तो आप मेरे इस चैनल को देख के आप आस-, आसानी से कार्टून को क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब टॉपिक पे वापस आते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने अभी आपको एक लिंक दिखाया था, आप देख सकते हैं ये कैरेक्टर यहाँ पे चल के आ रहा है और इस चेयर पे जो है ये बैठ जाता है। इस टाइप के कैरेक्टर को आज हम इस वीडियो में क्रिएट करेंगे। तो कैसे करते हैं चलिए देखते हैं। तो दोस्तों हमारे पास ये एक कैरेक्टर है, हम इसको जो है सीन को क्रिएट कर रहे हैं कि ये कैरेक्टर यहाँ से चल के आता है और इस चेयर पे बैठ जाता है। तो हमें हमारे पास एक कैरेक्टर है जो कि Walking का, इसी को हमने आपको पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि कैसे Walking कराते हैं। अगर आपने पीछे का वीडियो नहीं देखे तो प्लीज़ जाकर देख, देख लीजिए। तो हम इसको यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पे जो है इसको इस टाइप का सीन्स को क्रिएट करना है। तो हम इस सीन पे क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ से हम एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं कैरेक्टर को। ये हमारे पास पूछेगा तो हम इसको डुप्लीकेट आइटम के तौर पर यूज करेंगे। तो हम यहाँ से क्रिएट कर दिए और इसको राइट बटन क्लिक करते हैं और यहाँ से हम क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म में जाके इसको फ्लिप कर देंगे। तो इस टाइप से हो गया हमारा कैरेक्टर और इस कैरेक्टर को हम यहाँ रखते हैं और दो सेकेंड के बाद मैं यहाँ पे एक एफ सिक्स करके पॉइंट लगाता हूँ और इसको मैं करता हूँ क्लासिक ट्विन और इस कैरेक्टर को मैं यहाँ पे लाके रख देता हूँ। यहाँ से जो है ये एनिमेट हो गया, आप देख सकते हैं। मैं इस कैरेक्टर को थोड़ा सा और स्पीड को कम करता हूँ। आप देख सकते हैं इस टाइप से ये कैरेक्टर जो है यहाँ पे आ गया। यहाँ पे आने के बाद इसको मैं यहाँ से इस लेयर को बंद करता हूँ और एक हमारा चेयर का भी लेयर है, तो मैं क्या करूँगा, इस कैरेक्टर को यहाँ से मैं हटाता हूँ। तो इसको हम सेलेक्ट किए और जो ये लेयर है इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ।
इस टाइप से यहाँ पे आ गया। आप देख सकते हैं ये कैरेक्टर जो है यहाँ से चल के आ रहा है। अब यहाँ के बाद जो है इस कैरेक्टर को मैं यहाँ पे F6 लगाता हूँ और यहाँ से मैं इसको F7 करके इसको मैं यहाँ से चल के आया और उसके बाद ये यहाँ से गायब हो जाता है। और यहाँ पे गायब होने के बाद उसके बाद जो है ये कैरेक्टर जो है इस चेयर के साथ है। इस, इस कैरेक्टर को हमने लिए, इसके अंदर जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पहले ही इसको हम लेयर वाइज में डिवाइड कर रखे हैं। तो हम इसको एनिमेट करेंगे। तो इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको साइड रखते हैं इस टाइप से और इसको मैं छोटा कर लेता हूँ और इसको जो कि बड़ा हमें दिखना चाहिए कि कहाँ से हमको मूवमेंट कराना है। इस लेयर को हम आगे बढ़ाते हैं, फ्रेम क्रिएट करते हैं और मैं क्या करूँगा, फ्रेम 20 फ्रेम पे एक F6 लगाता हूँ और इसको मैं करता हूँ क्लासिक ट्विन। और यहाँ पे आने के बाद ये कैरेक्टर जो है इस पे बैठना चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको यहाँ पे रखते हैं और ये सभी को इस टाइप से रोटेट करता हूँ और इसको मैं रखता हूँ यहाँ पर। इसको भी रोटेट करते हैं, इसको रखते हैं यहाँ पर। और ये जो है इस पार्ट को मैं थोड़ा सा रोटेट कर दूंगा इस टाइप से, इस टाइप से हो गया। और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। इस दोनों पैर को थोड़ा सा मैं ऊपर की ओर कर देता हूँ इस टाइप से। अब इस हाथ को भी मैं जो है यहाँ पे सेट करता हूँ और इस हाथ को मैं यहाँ पर, और इसको मैं थोड़ा सा रोटेट भी कर देता हूँ इस टाइप से। और इसका हेड को भी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे रखता हूँ। अभी जो है ये कुछ इस टाइप से हमारा सीन क्रिएट हुआ। अभी आप देखते हैं इस टाइप से कैरेक्टर ये बैठना शुरू हो गया है। यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको और भी अंदर की ओर करते हैं।
इसको भी मैं अंदर की ओर करता हूँ, इसको यहाँ पर इस टाइप से। ये बहुत स्लो लग रहा था, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से फ्रेम को डिलीट कर देता हूँ, जिससे ये स्पीड हो जाएगा। अभी देखते हैं, देखिए इस टाइप से जो है ये इस चेयर पे बैठ गया। अब हम क्या करेंगे, इसको हम चेयर को एनिमेट करते हैं। जब ये बैठता है तो थोड़ा सा चेयर जो है पीछे की ओर झुकता है, तो मैं इसको यहाँ पे एफ सिक्स लगाता हूँ और इसको क्लासिक ट्विन करते हैं और पूरा लेयर को सिलेक्ट करते हैं और इसको पॉइंटर को यहाँ पे रखते हैं और थोड़ा सा इसको मैं रोटेट कर देता हूँ कुछ इस टाइप से। अभी देखिए इस टाइप से रोटेट हो गया है, या थोड़ा सा मैं इसको और रोटेट कर देता हूँ और इसके जो बॉडी है बॉडी को भी मैं थोड़ा सा रोटेट कर देता हूँ। अभी आपको मैं दिखाता हूँ, इस टाइप से हो गया इसमें Animation. अब हम क्या करेंगे, इसको हम जो है थोड़ा सा आगे पीछे करेंगे इसके चेयर को। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से पॉइंटर बनाता हूँ, एक यहाँ पर एफ सिक्स लगाते हैं और एक बीच में एफ सिक्स लगाते हैं और इसको मैं क्या करूँगा, क्लासिक ट्विन कर देता हूँ। उसके बाद इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और इसको मैं क्या करूँगा, बीच में आने के बाद मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट करता हूँ और इसको यहाँ पे पॉइंटर रखता हूँ और इसको मैं आगे की ओर मूव करूँगा। और ये अब कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं। देखिए अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये चेयर जो है हमें दिख रहा है पीछे से, इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ से रिमूव होना चाहिए। तो इसके बाहर जाते हैं, बाहर आने के बाद हम क्या करेंगे, इस चेयर को भी हम यहाँ से रिमूव करते हैं। तो ये हमारा चेयर का पॉइंट है, यहाँ पे एफ सिक्स लगाते हैं एक, इस लेयर पे एफ सिक्स लगाते हैं और एफ सेवन कर देते हैं, तो यहाँ से ये चेयर जो है हट जाएगा। अब अगर हम कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं, आप दिखाता हूँ आपको, देखिए कुछ इस टाइप से जो है इसमें मूवमेंट आ गया है।
तो इस टाइप का दोस्तों जब भी कोई Animation बनाना हो तो आप इस टाइप का वीडियो देख के आप बना सकते हैं। तो ये था दोस्तों कोई भी कैरेक्टर को हम कैसे चेयर पे बिठाते हैं या चल के आ रहा है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.